Bible और क्रिश्चियंस का कहना है कि Yeshu Masih अपनी निर्बलता और कमजोरी के कारण क्रूस पर नहीं चढ़े, बल्कि उन्होंने सारे जगत के पापों की सजा अपने ऊपर लेकर क्रूस की सजा सही, ताकि सारा जगत उनके द्वारा उद्धार पाए। तो आइए जानते हैं कि इस बात में कितनी सच्चाई है।
उसी कोड़े खाने से हम चंगे हुए, हमारे अपराधों के कारण वो घायल किया गया।
वह हमारे ही अपराधों के कारण घायल किया गया।
बाइबल के अनुसार गॉड ने आदम और हव्वा को बनाकर अदन की वाटिका में रख दिया ताकि वह उसकी रक्षा करें। लेकिन गॉड ने उन्हें अदन की वाटिका में लगे एक फल को न खाने की आज्ञा दी। लेकिन बाइबल हमें आगे बताती है कि हव्वा से ना रहा गया और उसने शैतान के बहकावे में आकर वह फल खुद खाया और आदम को भी खिलाया, जिसकी वजह से उनके अंदर पाप का जन्म हुआ और उनके अंदर पाप आ जाने के कारण उनसे आने वाली सारी मानव प्रजाति भी पापमय हो गई, जिसके फलस्वरूप सारी मानव प्रजाति को नर्क में जाना पड़ता। लेकिन फिर गॉड ने एक योजना बनाई और उन्होंने अपनी योजना अनुसार Yeshu Masih को इस जगत में भेजा ताकि वह सारे जगत के पापों की सजा अपने ऊपर लेकर इस जगत का उद्धार करें, ताकि जो कोई इस बात पर विश्वास करे कि Yeshu Masih मेरे लिए आए और सारे जगत के पापों की सजा उन्होंने सही, वह नर्क की सजा से बच सके। सबसे पहले हम देखते हैं कि किसी दूसरे व्यक्ति या जीव की सजा कोई दूसरा व्यक्ति या जीव ले सकता है, यह अवधारणा कहां से आई? तो हम देखते हैं कि पुराने नियम की ले व्यवस्था की पुस्तक में इसके कई उदाहरण मौजूद हैं, जिसमें हम अपने पापों की सजा से मुक्ति के रूप में होमबली, पाप बलि और मेल बलि जैसी विधियों का इस्तेमाल करते हुए लोगों को पाते हैं, जिन बलि विधियों का इस्तेमाल करने को खुद ओल्ड टेस्टामेंट के गॉड कह रहे होते हैं, जहां पर हमें बलि की अवधारणा साफ साफ दिखाई पड़ती है। और इसी अवधारणा के तहत Yeshu Masih के बारे में यह विश्वास किया जाता है कि उन्होंने जगत की पापों की सजा ली थी। लेकिन इस पर थोड़ा सा सोचने पर सवाल ये उठता है कि कोई दूसरा व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के पापों की सजा कैसे ले सकता है, और यह पता कैसे चलता है कि जिसके पापों की सजा दूसरे को दी थी उसके पाप धुले या नहीं धुले। लेकिन चलो एक बार के लिए मान भी लें कि यह संभव है, तो हम यह अच्छे से जानते हैं कि कर्म के बाद ही उसका परिणाम होता है, कॉज के बाद ही उसका इफेक्ट होता है, विदाउट कॉज के इफेक्ट नहीं होता है। तो इसी प्रकार Yeshu Masih आज से लगभग 2000 साल पहले आज के लोगों के पापों की सजा कैसे ले सकते हैं? तब तो इनके पाप लेने के लिए इनके पाप थे ही नहीं, तो Yeshu Masih ने उनके कौन से पाप ले लिए? तब तो इनके पाप क्या वो लोग खुद भी नहीं थे? और अगर एक बार के लिए मैं यह भी संभव मान लूं तो भी यह कैसे हो सकता है कि कोई व्यक्ति अरबों लोगों के अरबों पापों की सजा सिर्फ 39 कोड़े खाकर और एक बार सूली चढ़कर चुका दे? देखिए, न्याय तब होता है कि जब जिसने जितना जुर्म या पाप किया हो तो उसको उसके पाप की उतनी सजा मिले, और अगर सजा पाप के बराबर ना हो तो वह न्याय नहीं अन्याय कहा जाएगा।
और अगर आप यह सोचते हैं कि Yeshu Masih गॉड हैं तो वो कुछ भी कर सकते हैं, तो अगर वो जगत के करोड़ों अरबों लोगों के अरबों पापों की सजा सिर्फ 39 कोड़े खाकर और एक बार क्रूस पर चढ़कर चुकता कर सकते हैं, तो उन्होंने बिना क्रूस पर चढ़े जगत के सब लोगों को उनके पापों से मुक्त क्यों नहीं कर दिया? आखिरकार गॉड होने के नाते न्याय तो उन्हें ही करना है, सजा और माफी तो उन्हें ही देनी है, तो बिना क्रूस चढ़े माफी क्यों नहीं दे देते? और अगर नहीं दे सकते तो फिर वह सर्वशक्तिमान नहीं हो सकते। आप भी एक बार जरूर सोचिएगा कि कोई जगत के अरबों लोगों के अरबों पापों की सजा उनके पैदा होने से भी पहले सिर्फ 39 कोड़े खाकर और एक बार क्रूस पर मरकर कैसे चुका सकता है? और बाइबल आगे कहती है कि जो भी Yeshu Masih की इस बात को नहीं मानता तो वह दोषी ठहर चुका और वह नर्क की अनंत आग के लिए तैयार रहे। और इस बात पर इस तरह थोड़ा सा तार्किक रूप से सोचा जाए तो यह बात पूरी तरह अतार्किक और अंधविश्वासपूर्ण है। अगर इसके बारे में आपके कोई आर्ग्यूमेंट्स और सवाल हों तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।